नमस्कार, स्वागत है आप सभी का जीएस वर्ल्ड में। आज हम जानेंगे युवाओं हेतु क्रांतिकारी अग्निपथ भर्ती योजना के बारे में। कैबिनेट की सुरक्षा मामलों की समिति द्वारा मंजूरी मिलने के पश्चात केंद्र सरकार ने सेना में भर्ती की नई योजना को मंजूरी दी है। इसे अग्निपथ योजना के नाम से जाना जाएगा। इस योजना के तहत युवाओं को सेना के तीनों अंगों में चार वर्षों के लिए अपनी युवा क्षमता का प्रदर्शन करने का अवसर प्राप्त होगा। इस योजना के तहत भर्ती होने वाले युवाओं को अग्निवीर कहा जाएगा। आइए जानते हैं योग्यता, वेतन व सेवा शर्तें क्या होंगी। सत्रह वर्ष छह माह से लेकर 21 वर्ष, कक्षा 10 व 12 पास युवा, महिला एवं पुरुष दोनों उम्मीदवार। प्रथम वर्ष में लगभग चार दशमलव सात छह लाख से लेकर चतुर्थ वर्ष तक लगभग छह दशमलव नौ दो लाख वार्षिक तक वेतन प्रदान किया जाएगा। इसके साथ ही राशन, वर्दी भत्ता व यात्रा भत्ता समेत अन्य कई प्रकार के लाभ प्रदान किए जाएंगे। चार वर्ष की सेवा की समाप्ति होने के पश्चात अग्निवीरों को पात्रता पत्र व क्रेडिट अंक प्रदान किए जाएंगे। इससे उन्हें आगे नौकरी प्राप्त करने में वरीयता मिलेगी। अग्निवीरों को अपने मासिक वेतन का लगभग 30% योगदान देना पड़ेगा तथा सरकार भी इतना ही अंश अपनी तरफ से प्रदान करेगी। चार वर्ष की सेवा के पश्चात अग्निवीरों को आयकर मुक्त लगभग दस दशमलव शून्य चार लाख एक मुश्त राशि प्रदान की जाएगी, जिसमें ब्याज जोड़ने पर उनके हाथों में लगभग ग्यारह दशमलव सात लाख प्राप्त होगा। सेवा काल में अग्निवीरों की दिव्यांगता या वीरगति की स्थिति उत्पन्न होने का भी ध्यान रखा गया है। सैनिक के सौ फीसदी दिव्यांगता की स्थिति में चवालीस लाख, पिछहत्तर फीसदी दिव्यांगता की स्थिति में पच्चीस लाख और पचास फीसदी दिव्यांगता की स्थिति में पंद्रह लाख प्रदान किए जाएंगे। सेवा काल में वीरगति प्राप्त करने वाले अग्निवीरों को गैर अंशदायी बीमा कवर प्रदान किया जाएगा। इसके अतिरिक्त चवालीस लाख की अतिरिक्त अनुग्रह राशि भी प्रदान की जाएगी। चार वर्ष के सेवा काल के नहीं पूरे किए गए हिस्सों का भी भुगतान किया जाएगा तथा क्षतिपूर्ति के अलावा सेवा निधि का भुगतान भी परिवार को प्रदान किया जाएगा। अड़तालीस लाख का गैर अंशदायी बीमा कवर भी इसमें सम्मिलित किया गया है। अग्निवीरों की मूल्यांकन की प्रक्रिया की बात करें तो इस योजना के तहत चयनित युवाओं को अधिकतम छह माह का प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। उनके प्रदर्शन के आधार पर मूल्यांकन करते हुए अधिकतम 25% तक अग्निवीरों को नियमित किया जाएगा। इसके साथ ही सभी अग्निवीरों को स्थायी काडर के लिए आवेदन करने का अवसर भी प्रदान किया जाएगा। आइए जान लेते हैं आखिर क्या है इस योजना का उद्देश्य। अनेकता में एकता पर आधारित राष्ट्रीय एकीकरण की लक्ष्य प्राप्ति में युवाओं का सहयोग प्राप्त होगा तथा स्किल इंडिया योजना का भी लाभ लिया जा सकेगा। भारतीय सेना में सैनिकों की वर्तमान औसत उम्र बत्तीस वर्ष से घटकर 26 वर्ष हो जाएगी। युवाओं को राष्ट्र सेवा के सपनों को साकार करने का अवसर प्राप्त होगा। अग्निवीरों को समाज में सम्मानित स्थान प्राप्त होगा।
ये योजना भारत में बेरोजगारी की दर को भी सकारात्मक रूप से प्रभावित करेगी। परिणाम स्वरूप संयुक्त राष्ट्र द्वारा लक्षित सतत विकास लक्ष्य के प्रथम व पंचम लक्ष्यों सहित अन्य कई लक्ष्यों की प्राप्ति में भी सहायक होगा। ऐसे ही महत्वपूर्ण और रोचक जानकारी के लिए देखते रहिए जीएस वर्ल्ड।